गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का ऑनलाइन क्लासेस में हार्दिक स्वागत है। और कल आपको जो लेसन स्टार्ट करवाया था राजा किसान और नगर, उसी को कंटिन्यू करते हुए आज आपके जो एक्सरसाइज है वो करवाई जाएगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन को सबसे पहले समझा रहा हूँ मैं। आरंभिक ऐतिहासिक राज्यों में शिल्पकला के उत्पादन के प्रमाणों की चर्चा कीजिए। तो डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का यदि हम आंसर के बारे में बात करें तो मैंने पहले भी आपको बताया था, जो आरंभिक भारतीय इतिहास था और छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व को एक महत्वपूर्ण और परिवर्तनकारी काल माना गया है। इस काल में प्राय जो आरंभिक राज्य हुए, नगर हुए, लोहे का प्रयोग बढ़ा और सिक्कों का विकास हुआ, उन सबको हम इसे जोड़कर देख सकते हैं। परंतु जहाँ तक शिल्पकला उत्पादन के बारे में यदि हम बात करें तो उसको इस प्रकार से समझा जा सकता है। इस काल में चमकदार कलई चढ़ी हुई मिट्टी के कटोरे और थाली आदि बनाई जाती थी। तो इसका मतलब यह है कि शिल्पकला उनकी काफ़ी अच्छी थी। यदि इसी कड़ी में मैं आपको बताना चाहूँ, इस काल में जो पुरास्थलों से जब वहाँ का उत्खनन हुआ तो वहाँ से सोना, चांदी, तांबा, हाथी के दांत, शीशे आदि की वस्तुएँ मिली हैं। इसके अतिरिक्त लोहे के औजार मिले हैं, हथियार मिले हैं, सोने के आभूषण मिले हैं, मिट्टी के बर्तन मिले हैं। इसके साथ साथ सीप आदि से बनी हुई वस्तुएं भी वहाँ से मिली हैं। जो नगरों में रहने वाले लोग थे, धोबी, लिपिक, कुम्हार, लोहार, स्वर्णकार, जो सोने का काम करने वाले होते हैं यानी कि सुनार, अधिकारी आदि के विषय में भी हमें अभिलेखों और वो जो भूमिदान पत्र से प्राप्त जानकारी मिलती है। जहाँ तक तुलना की बात है, हड़प्पा के नगरों और आरंभिक ऐतिहासिक नगरों की तुलना की जाए शिल्पकला दोनों में ही, तो तुलना के बारे में आपको मैं बताना चाहूँगा कि, कि क्या क्या दोनों में अंतर है। तो सबसे पहला अंतर है डियर स्टूडेंट्स, हड़प्पा के जो लोग थे उनको लोहे का ज्ञान नहीं था। वे अधिकतर कांस्य की धातु से उपकरण बनाते थे, औजार बनाते थे। इसके विपरीत जो आरंभिक ऐतिहासिक नगर हुए वहाँ लोहे के उपकरण और औजार बनाए गए। तो दूसरे अंतर की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता के शिल्प उत्पादन में मन के बनाना, मोहर बनाना, बाट बनाना, शंख की कटाई आदि का कार्य किया जाता था। इसके विपरीत यदि हम ऐतिहासिक नगरों के शिल्प उत्पादन पे जाएँ तो वहाँ पर क्या बनता था? शीशे की वस्तु में आपको मैंने बताया है, हाथी दांत पर कार्य, लोहे की धातु के उपकरण और औजार आदि बनाए जाते थे। तो आप सभी का क्वेश्चन फ़र्स्ट क्लियर हो चुका है दोस्तों कि जो शिल्पकला है किस प्रकार से उभरी। यदि हम अगले प्रश्न की बात करें, महाजनपद में क्या क्या विशेषताएँ होती थी, तो मैंने आपको पहले बताया था कि प्राचीन समय में 16 महाजनपद थे और जिनकी जो विशेषताएँ थी, अभिलक्षण थे, वो इस प्रकार थे। राजतंत्र, महाजनपदों में अधिकतर राजा ऐसे होते थे जहाँ पर राजतंत्र शासन प्रणाली थी। राजतंत्र का मतलब क्या है? राजा के पास सर्वोच्च अधिकार होना, चाहे वो न्याय को लेकर है, कर को लेकर है या पदों पर नियुक्ति को लेकर है, सारा कार्य राजा ही संभालता था। दूसरी विशेषता वहाँ पर थी गणतंत्र, यानी कि महाजनपद में कुछ ऐसे राज्य भी थे जहाँ आज के समान गणतंत्र शासन प्रणाली को अपनाया गया था। वहाँ पर राजा के साथ साथ राजा के सहायक सामूहिक नियंत्रण रखते थे, अर्थात चुने हुए लोगों का समूह शासन प्रक्रिया चलाता था और इस प्रकार से गणतंत्र व्यवस्था का पालन किया जाता था। तीसरी विशेषता क्या थी? किलाबंद राजधानी। प्रत्येक महाजनपद की एक किलेबंदी की जाती थी। किलेबंदी का कारण क्या होता था कि वहाँ की सुरक्षा की जाए, यानी जो क्षेत्र होता था वहाँ का उसको दीवारों से घेरा जाता था, इसी को किलेबंदी कहा जाता था। और एक विशेषता का मैं आपके सामने जिक्र करूँ तो वो था उत्तराधिकार संबंधी नियम, यानी कि जो अधिकतर महाजनपद थे वहाँ राजतंत्र शासन प्रणाली थी, हम पहले पढ़ चुके हैं। और इस तरह से शासन प्रणाली में प्राय राजा का बड़ा पुत्र ही उसका उत्तराधिकारी होता था उसकी मृत्यु के पश्चात, देहांत के पश्चात। एक और विशेषता महाजनपदों की थी कि स्थायी सेना। जो महाजनपद थे उनके पास जो आर्थिक रूप से मजबूत होते थे, अच्छी कृषि होती थी, अच्छा टैक्स आता था, तो ऐसे महाजनपद अपनी परमानेंट यानी स्थायी सेना रखते थे। और जिन महाजनपदों के पास स्थायी सेना नहीं होती थी वो अंशकालीन सेना रखते थे या कुछ महीने के लिए सेना रखते थे। जब उनको ज़रूरत पड़ जाए, लड़ाई लड़नी है, उस टाइम पे सेना के लोगों को बुला लेते थे और उनको उसी टाइम का केवल वेतन दिया जाता था। लेकिन जो आर्थिक तौर पर मजबूत महाजनपद थे उनकी स्थायी सेना होती थी।
एक और विशेषता उनकी आपके सामने बताऊं, अंतिम विशेषता क्या थी? कानूनों का निर्माण। जितने भी महाजनपद हुए हैं उनकी जो आर्थिक आवश्यकताएं बढ़ दी गई और उन आर्थिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उन्होंने टैक्स लगाना आरंभ कर दिया और टैक्स को इकट्ठा करने के लिए कानूनों का निर्माण किया गया, जिससे कि लोगों पर थोपा गया और उससे राजस्व में बढ़ोतरी हुई। इसके आगे यदि हम एक प्रश्न को लें, जो अभिलेख शास्त्री हैं उनके सामने क्या क्या समस्याएं आई, उन समस्याओं के बारे में विस्तार से बताइए। तो सबसे पहले हमारे को ये पता होना चाहिए डियर स्टूडेंट्स की अभिलेख शास्त्र कहते किसे हैं। अभिलेखों के अध्ययन को अभिलेख शास्त्र कहा जाता है। और अभिलेख क्या होता है? अभिलेख से हमारा अभिप्राय उस लेख से है जो किसी कठोर सतह पर लिखा गया है, पत्थर पर लिखा गया हो, <clears throat> धातु पर लिखा गया हो या पकी हुई मिट्टी पर लिखा गया हो। तो उनको जो समस्याएं आई वो हम आपको बता रहा हूं पॉइंट वाइज, आप नोट डाउन करना चाहें कर सकते हैं। सबसे पहली समस्या तो ये आई कि उस समय में जो अक्षर थे वो या तो लुप्त हो गए अब या धुंधले पड़ गए हैं और उनका अनुमान लगाना कठिन हो जाता है और कई बार तो पूरे के पूरे जो लेख है वो नष्ट हुए भी मिले हैं, यानी कि उनको पढ़ा नहीं जा सका है। यदि और मैं समस्या का जिक्र करूं तो अभिलेखों में जो सूचना दी गई है उसका वास्तविक अर्थ जानना सरल नहीं होता है, क्योंकि ये लेख किसी विशेष स्थान या समय या समुदाय से संबंधित होते हैं, इसलिए इनका एक जैसा सामान्य अर्थ नहीं निकाला नहीं जा सकता। यानी कि अलग-अलग राजा महाराजाओं ने अपने अपने टाइम पे अपने हिसाब से इन लेखों को लिखवाया होगा, शायद ऐसा अंदाजा इतिहासकार लगाते हैं। यदि एक और समस्या की बात करूं, अधिकतर जो अभिलेख हैं उनकी विषय वस्तु उन्हीं से संबंधित है, यानी कि जिन्होंने इनको बनवाया या स्थापित करवाया वहां उन्हीं की प्रशंसा, यदि देसी भाषा में कहें तो कहते हैं कि बड़ाई करना दिखाई देती है। इस तरह के लेख राजाओं या व्यापारियों की प्रशंसा में लिखे गए हैं, इसलिए सामान्य जनता के विषय में जानकारी जुटाना सरल व सहज नहीं है। एक और समस्या यह रही कि जो अधिकतर अभिलेख हैं उनकी मौलिक समस्या यह है कि ऐतिहासिक जो पहलू हैं उन पर कोई ध्यान नहीं दिया गया, यानी कि ऐतिहासिक दृष्टि का कोई महत्व नहीं रहा उनके लिए, ना ही कुछ लिखा गया है। उन्होंने केवल राजा का पक्ष रखने के लिए सारे अभिलेख लिखे।
एक और समस्या उनके सामने थी कि उस समय के जो उद्योग धंधे थे, चाहे वो कृषि संबंधी हैं या घरेलू कामकाज हैं, उनका वर्णन बहुत ही कम है। और जो प्रकाशित हुए हैं अभिलेख, उनमें अनेक प्रकार की त्रुटियाँ भी स्पष्ट तौर पर दिखाई दी गई हैं। एक और अभिलेखों के बारे में महत्वपूर्ण समस्या क्या है कि उन अभिलेखों का सटीक, सहज और सरल अनुवाद आज तक नहीं हो पाया है, क्योंकि वो चित्रात्मक लिपि थी, केवल अंदाज़ा लगाया जा सकता है, प्रेडिकेट किया जा सकता है, लेकिन सही तौर पर अब तक उनको स्पष्ट नहीं कर पाए हैं कि उनको आखिर किस उद्देश्य से बनाया गया या वे क्या संदेश देना चाहते हैं। आज के लिए अंतिम प्रश्न बेटे आप सभी बच्चों के लिए, जो मौर्य प्रशासन था, मौर्य काल हुआ जो, उसी टाइम पे अशोक के अभिलेख भी आए, तो मौर्य प्रशासन की प्रमुख विशेषताएँ हमारे को बतानी है। तो देखो, मैंने पहले भी बताया था, कल की वीडियो में भी आपको बताया था, मौर्य प्रशासन का केंद्र स्वयं राजा था, उसके पास सारी शक्तियां थी, चाहे वो कार्यपालिका हो, विधानपालिका हो या न्यायपालिका हो या सेना की जितनी भी शक्तियां हैं, वो सारा प्रमुख अधिकारी राजा ही होता था। वह बड़ी शानो शौकत से राजमहल में रहता था और वहीं से दिशा निर्देश देता था। वे प्रजा के सुख में अपना सुख समझते थे और उनके कल्याण में ही अपना कल्याण समझते थे। तो जो मौर्य साम्राज्य की विशेषताएं थी वो इस प्रकार थी। केंद्रीय शासन के बारे में आपको मैंने बताया है। ऐसा माना जाता है कि मंत्री परिषद में लगभग 12 से 15 तक होते थे मंत्री। मंत्री परिषद में सबसे बड़ा पद प्रधानमंत्री का था और चंद्रगुप्त के समय महान कौटिल्य इस पद पर नियुक्त था। इसके अतिरिक्त पुरोहित, सेनापति, दुर्गपाल आदि व्यक्ति थे जो राजा को शासन चलाने में सहयोग करते थे। यदि दूसरी विशेषता का जिक्र करें हम तो प्रांतीय शासन, यानी कि चंद्रगुप्त के समय मौर्य साम्राज्य चार प्रांतों में बटा हुआ था। इसका विवरण अशोक के अभिलेख में से मिलता है। ये चार प्रांत कौन कौन से थे? तो मगध प्रांत, जिसकी राजधानी कौन सी थी? तक्षशिला। पश्चिमी प्रांत, जिसकी राजधानी उज्जैन थी। दक्षिणी प्रांत, जिसकी राजधानी स्वर्णगिरी थी। और अशोक के समय कलिंग प्रांत था, जिसकी राजधानी तोशाली थी। प्रत्येक प्रांत में एक अपना गवर्नर होता था, जिसे कुमार कहा जाता था। और उस गवर्नर का कार्य क्या था? अपने प्रांत में शांति व्यवस्था को बनाए रखना और राजा द्वारा जो भी दिशा निर्देश दिए जाते थे उनका सख्ती से पालन करवाना।
और विशेषता वहाँ की क्या थी? ज़िले का शासन, यानी प्रत्येक प्रांत में कई ज़िले हुए करते, जैसे आज है हरियाणा में है इतने ज़िले हैं, राजस्थान में इतने ज़िले हैं, उत्तर प्रदेश में इतने ज़िले हैं। तो प्राचीन टाइम में भी ज़िले होते थे और उन्हें प्रदेश कहा जाता था। ज़िले के मुखिया को प्रादेशिक कहा जाता था और उसका कार्य भी अपने ज़िले में शांति व्यवस्था बनाए रखना, भूकर इकट्ठा करना और शिक्षा आदि के कार्य करना था। और यदि विशेषता का वर्णन करें हम मौर्य प्रशासन की, तो नगरों का शासन। मौर्य काल में बड़े बड़े नगर हुए, जैसे पाटलिपुत्र, तक्षशिला, उज्जैन, और वहाँ नगर पालिकाओं की तरह परिषदें होती। जैसे आज नगर पालिका है ना, बड़े बड़े शहरों में नगर पालिका है ये, तो उस समय परिषदें होती थी। और ऐसा माना जाता है कि तीस सदस्य उस परिषद में होते थे और पांच पांच या सदस्यों की छह समितियां बनी होती थी। वे समितियां पूरे विकास के बारे में चर्चा करती थी और जो अंतिम निर्णय होता था वो लागू होता था, चाहे वो प्रमुख भवनों का निर्माण हो, बाजारों में सुविधा देना हो, अस्पतालों में सुविधा देना हो, मंदिरों को बनवाना हो या अन्य लोक कल्याण। लोक कल्याण क्या मतलब होता है? लोगों की भलाई के लिए कार्य करने हो, वो सारे ही कार्य उन जो समिति के सदस्य होते थे उनके द्वारा किए जाते थे। इसके अलावा विशेषता थी वहां की स्थानीय शासन, यानी कि नगर अध्यक्ष के अधीन एक स्थानिक कर्मचारी होते थे और प्रत्येक स्थानिक नगर में एक चौथाई भाग लगभग दस गांवों की देखभाल करता था। यानी दोबारा से मैं इस बात को बोल रहा हूं, प्रत्येक जो स्थानिक नगर का एक नियुक्त जो कर्मचारी था वो लगभग दस गांवों की देखभाल करता था। गांव या गांव से संबंधित सबसे छोटी इकाई थी ये। ग्राम के मुखिया ग्रामिक कहलाते थे और उनकी सहायता के लिए ग्राम पंचायतें होती थी, जैसे कि आज ग्राम पंचायतें हैं। एक और विशेषता थी वहां का न्याय प्रबंध। राजा स्वयं न्याय प्रधान होता था, मैंने आपको बताया है, क्योंकि सारी शक्तियां उसके पास थी। इसलिए न्यायालय साम्राज्य में सबसे ऊंचा न्यायालय राजा का माना जाता था और सबसे छोटा न्यायालय कौन सा था? ग्राम पंचायतें। दंड के विधान बहुत कठोर थे, यानी कि जो किसी से कोई गलती हो जाती थी और यदि वो राजा के पास पहुंच जाता था उसका मुकदमा, तो उसको कठोर दंड दिया जाता था ताकि आगे वो इस प्रकार का अपराध न करे। एक और विशेषता थी मौर्य प्रशासन की बेटा, वो था सैनिक प्रबंध।
मौर्य के पास एक विशाल और शक्तिशाली सेना थी और स्वयं सम्राट प्रधान सेनापति था और सैनिकों को राज्य की ओर से वेतन मिलता था, राज्य की ओर से हाथी मिलते थे, घोड़े मिलते थे, अस्त्र शस्त्र मिलते थे। और ऐसा बताते हैं कि सेना का प्रबंध करने के लिए तीस सदस्यों की एक परिषद होती थी, जिसमें पाँच पाँच सदस्यों की छह समितियों में बांटा गया था। जहाँ तक अस्त्र शस्त्र की बात है, अस्त्र वे होते हैं जो हमारे पास उपलब्ध हैं, शस्त्र हैं जो कि किसी का आह्वान करने से या वो विलुप्त भी हो जाते हैं, आ जाते हैं, उनको हम शस्त्र कहते हैं। डॉक्टर आर सी मजूमदार ने कहा है मौर्य प्रशासन के बारे में कि इस साम्राज्य का यदि हम विस्तार रूप से शासनकाल को देखें तो देश में शांति के साथ साथ विकास और जनता में संतोष रहा था। तो आप सभी के लिए आज के ये जो प्रश्न करवाए गए हैं, आपने रिवाइज करने हैं, अपनी बुक में आप निशान लगा सकते हैं। अभ्यास के प्रश्नों को आपको समझाया गया है। और एक अपील मैं आज आप यहाँ अपने माध्यम से करना चाहता हूँ, इस लॉकडाउन की अवधि में घर पे रहें, सुरक्षित रहें। माननीय प्रधानमंत्री जी ने लॉकडाउन फोर का भी डिक्लेरेशन कर दी है, तो हम सभी का ये परम कर्तव्य बनता है कि और किसी का नहीं, हम अपने जीवन के महत्व को समझें और बेवजह घर से बाहर ना निकलें, शहर ना जाएं, ज़रूरी काम होने पर ही आप बाज़ार जाएं, क्योंकि आप बाज़ार में जाएंगे तो वहाँ पर भीड़ इकट्ठी होगी और भीड़ इकट्ठी होने पर ये इस प्रकार का वायरस है ना तो दिखाई देता है, ना ही शुरुआती कोई लक्षण होते हैं। इसका एक ही मात्र बचाव है सुरक्षा। यदि हम अपनी सुरक्षा रखेंगे, हम अपने परिवार को, अपने आस पड़ोस को, अपने गांव को सुरक्षित रख पाएंगे। इसी के साथ आप सभी से मैं आज के लिए अलविदा कहता हूं। और एक और बात मैं आपको कहना चाहता हूं, यदि घर से बाहर निकलना पड़ जाए तो प्लीज़ मेरी हाथ जोड़ के आपसे अनुरोध है कि मुंह पर कपड़ा ढांप कर या मास्क पहनकर ही बाहर जाएं। आप सभी का दिन मंगलमय हो और आप अपने परिवार के साथ सुख से रहें। Thank you.